इस वीडियो को मैं स्टार्ट करूँ उससे पहले मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगा कि क्या आप लोग चाहते हैं कि मैं आप लोगों का जब ये चैप्टर ख़त्म हो जाता है या कोई भी चैप्टर ख़त्म होता है तो उसके बाद एक एमसीक्यू का टेस्ट लिया जाए, ये चेक करने के लिए कि आप लोग क्या ध्यान से पढ़ रहे हैं, और इससे क्या होगा कि आप भी अपने आप को जज कर पाएंगे, राइट। टेस्ट यस करके आपको नीचे कमेंट करना है, मैं समझ जाऊंगा कि हाँ मुझे टेस्ट लेना चाहिए। तो अब बात करते हैं इस वीडियो की। इस वीडियो में आज हम जानने वाले हैं रिटर्निंग वैल्यूज फ्रॉम फंक्शंस, जो कि हम अपने पीछे वाले वीडियोस में पढ़ चुके हैं और जो भी हमने अभी तक क्लास ट्वेल्थ के प्रोग्राम्स किए हैं प्रोग्रामिंग प्लेलिस्ट वाली में, तो उसमें हमने इस return स्टेटमेंट का यूज़ किया है। तो वो जो return keyword था उसके बारे में हम आज यहाँ पर समझने वाले हैं थोड़े डिटेल में। तो यहाँ पर लिखा है कि returning values from functions, functions in Python may or may not return a value, यानी कि जो भी हम वो return स्टेटमेंट यूज़ करते हैं वो उसको हम यूज़ भी कर सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं। लेकिन ऐसा कैसे, तो इसी के बारे में चलिए हम आगे बात करने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि ये भी एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो कि हमें हमारा टाइम बचा सकता है, राइट। तो इसके लिए हमें यहाँ पर बोला जा रहा है कि there can be two types of functions in Python, यानी Python के अंदर दो टाइप्स के फंक्शंस हो सकते हैं। कौन-कौन से? तो पहला है फंक्शंस रिटर्निंग सम वैल्यू, यानी कि ऐसे फंक्शंस जो कि कुछ वैल्यूज को रिटर्न कर रहे हो उन्हें हम यहाँ पर Non-void functions के नाम से जानते हैं, जिन्हें कि Non-void functions कहा जाता है। दूसरा टाइप हो सकता है कि function not returning any value, यानी कि वैसे फंक्शन जो कि कोई भी वैल्यू को रिटर्न नहीं करते हो तो उन्हें हम void functions कहते हैं। अब ये Non-void और void काफ़ी कंफ्यूजिंग है, तो आपको ये void का मतलब याद रखना है। Void का मतलब होता है खाली, और वो फंक्शंस जो कि कोई भी वैल्यू रिटर्न नहीं करेंगे उन्हें हम void functions कहते हैं, राइट। वो कोई भी वैल्यू रिटर्न नहीं कर रहे इसका मतलब वो खाली है, और वो खाली है इसका मतलब वो void functions है। तो अब चलिए एक एक करके Non-void functions और void functions के बारे में जान लेते हैं। सबसे पहला है हमारे पास कि फंक्शंस रिटर्निंग सम वैल्यूज, यानी कि Non-void functions. तो अब ये क्या होते हैं? ये हमारे पास होते हैं the function that return some computed results in terms of a value fall in this category. The computed value is returned using return statement. यानी कि ऐसे फंक्शन जो कि एक कंप्यूटेड रिजल्ट को रिटर्न करता है एक return स्टेटमेंट के जरिए, तो ऐसे जो भी फंक्शंस होते हैं वो हमारे इस Non-void functions वाली कैटेगरी में फॉल करते हैं। जैसे कि हम इन सभी वैल्यूज को रिटर्न करते हैं इस return keyword का और इसके साथ ही इस return स्टेटमेंट को लिख करके, जो कि हमने अपने पीछे वाले वीडियोस में भी जो प्रोग्राम्स किए थे उनके, उनमें भी देखे हैं, और जो हमने प्रैक्टिकल प्रोग्रामिंग सीरीज वाले में अभी तक जो भी तीन चार प्रोग्राम्स किए हैं उनके बारे में भी हमने वहाँ पर return स्टेटमेंट का इस्तेमाल किया था। The value being returned can be one of the following, यानी कि अब return स्टेटमेंट का यूज़ करके हम जो भी वैल्यूज़ रिटर्न कर रहे हैं वो इनमें से एक टाइप की हो सकती है। तो कौन-कौन सी हो सकती है? पहली है कि अ लिटरल, यानी कि एक लिटरल भी हो सकती है और एक वेरिएबल भी हो सकती है, या फिर एक एक्सप्रेशन भी हो सकता है। कैसे? तो चलिए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं इनका कि return 5, तो ये जो 5 है, जो भी हमारे पास न्यूमेरिक वैल्यूज होती हैं उन्हें हम लिटरल कहते हैं। तो यहाँ पर लिटरल बीइंग रिटर्न्ड। दूसरा एग्जांपल लेते हैं सिक्स प्लस फोर, जो कि हमारे पास एक एक्सप्रेशन है जो कि दो लिटरल्स को ऐड कर रहा है, राइट। तो हम return स्टेटमेंट के जरिए ऐसे स्टेटमेंट्स को भी रिटर्न कर सकते हैं, या फिर हम एक वेरिएबल को रिटर्न कर सकते हैं, या फिर हम एक एक्सप्रेशन जो कि एक वेरिएबल और यहाँ पर एक लिटरल को कंसिस्ट करता हो वैसे एक्सप्रेशन को भी हम रिटर्न कर सकते हैं, राइट। या फिर हम एक इस टाइप के एक्सप्रेशंस को भी लिखा हुआ जिसको हम यहाँ पर डिवाइड कर रहे हैं एक और वेरिएबल से, तो इस टाइप के कॉम्प्लेक्स एक्सप्रेशंस को भी हम रिटर्न कर सकते हैं, राइट। या फिर हम एक इस टाइप का एक्सप्रेशन भी लिख करके return स्टेटमेंट के साथ रिटर्न करवा सकते हैं। आई होप कि आपको ये एग्जाम्पल्स जो हैं वो क्लियर हो गए होंगे। अब the return statement ends a function execution even it is in the middle of the function. तो ये क्या कह रहा है लाइन हमें, इस चीज को समझते हैं एक एग्जाम्पल से। अब मान लेते हैं कि हमने एक फंक्शन डिफाइन किया और फंक्शन के जो स्टेटमेंट है हमने उसमें 50 लाइन लिखे। अब उस 50 लाइन में हमने जो 40वां लाइन था, फोर्टीथ नंबर का जो लाइन था, वहां पर हमने return स्टेटमेंट का यूज किया। तो अब क्या होगा कि उस return स्टेटमेंट के बाद जो भी हमारे स्टेटमेंट्स होंगे जो कि इस फंक्शन के भले ही उस फंक्शन के अंदर हैं, लेकिन हमने फोर्टीथ लाइन पे return स्टेटमेंट का इस्तेमाल किया है, तो जो हमारा फंक्शन का स्टेटमेंट्स होंगे, जो भी हमारे फंक्शन का कंप्यूटेशन होगा, वो फोर्टीथ लाइन पे ख़त्म हो जाएगा। तो कहने का मतलब मेरा ये है कि यहाँ पर मैंने एक एग्जाम्पल लिया है, मैंने एक फंक्शन डिफाइन किया, डिफाइन कैलकुलेट, एक पैरामीटर पास किया है मैंने यहाँ पर, और यहाँ पर मैंने एक रिजल्ट को स्टोर किया है, ठीक है, और यहाँ पर मैंने return स्टेटमेंट का इस्तेमाल किया है और इसके नीचे मैंने यहाँ पर एक प्रिंट स्टेटमेंट का इस्तेमाल किया है। तो अब ये जो हमारा फंक्शन था वो यहाँ पर ख़त्म नहीं हुआ, हमने यहाँ पर जब return स्टेटमेंट का इस्तेमाल किया तभी जो हमारा फंक्शन है वो यहीं पर ख़त्म हो गया। तो इसका मतलब ये है कि जहाँ पर हम return स्टेटमेंट का इस्तेमाल करेंगे, हमारा जो फंक्शन का कंप्यूटेशन होगा, जो हमारे फंक्शन का काम होगा, वो वहीं पर ख़त्म हो जाएगा।
राइट। यानी कि जब फंक्शन हेडर में हमारा इंटरप्रेटर जाएगा तो एक एक करके वो आगे नीचे नीचे बढ़ेगा और जैसे ही उसे return स्टेटमेंट मिलेगा, भले उसके बाद आपने 100 लाइन लिखी हो उस फंक्शन के अंदर, लेकिन जो हमारा इंटरप्रेटर होगा वो उस return स्टेटमेंट के बाद ही उस फंक्शन के बाहर जंप कर जाएगा और हमारा फंक्शन वहीं पर टर्मिनेट हो जाएगा। मैं चाहता हूं कि आप लोग इस कोड को एक बार लिखें और जो भी रिजल्ट आता है आप मुझे नीचे कमेंट करके बताएं, और अगर जो भी ये वीडियो देख रहा है तो मैं उससे एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि वो मुझे इसका आंसर नीचे कमेंट में बताएगा। तो चलिए अब बात करते हैं दूसरे टाइप के फंक्शंस की, जो कि है functions not returning any value, यानी कि वैसे फंक्शंस जो कि कोई भी वैल्यू को रिटर्न नहीं करते, जिन्हें कि हम void functions कहते हैं। तो अब ये void functions क्या होते हैं? Void functions यानी कि the function that perform some action and do some work but do not return any computed value or final value to the caller or called void functions, जो कि काफी सिंपल था। और a void function may or may not have a return statement. ये दूसरे वाले स्टेटमेंट से आपको पहला वाला स्टेटमेंट क्लियर हो जाएगा। एक बार वीडियो को पॉज कीजिए और आप इन दोनों लाइंस को ध्यान से पढ़िए कि यहाँ पर क्या लिखा गया है। और अगर ये क्लियर नहीं हुआ तो मैं जो कहना चाहता हूँ उसको मैं आपको एक एग्जाम्पल के जरिए समझाता हूँ। जैसे कि यहाँ पर मैंने एक फंक्शन डिफाइन किया ग्रीट, और यहाँ पर मैंने सिर्फ प्रिंट स्टेटमेंट का इस्तेमाल किया, मैंने यहाँ पर कोई सा भी return स्टेटमेंट का इस्तेमाल नहीं किया है। सिमिलरली मैंने यहाँ पर भी ग्रीट वन नाम से डिफाइन किया, यहाँ पर मैंने एक पैरामीटर पास किया और यहाँ पर भी मैंने एक प्रिंट स्टेटमेंट का इस्तेमाल किया, लेकिन मैंने इसके नीचे यहाँ पर कोई भी return स्टेटमेंट का इस्तेमाल नहीं किया है। तो कहने का मतलब ये है कि एक जो फंक्शन है वो return स्टेटमेंट का हम उसमें यूज़ कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं, जिसका एग्जाम्पल आपको यहाँ पर मिल गया। अब अगर हमें return स्टेटमेंट का इस्तेमाल करना है तो कैसे कर सकते हैं? तो इसके लिए हम यहाँ पर एक और एग्जाम्पल लेते हैं। यहाँ पर मैंने क्वोट नाम के फंक्शन को डिफाइन किया है, मैंने यहाँ पर एक प्रिंट स्टेटमेंट का भी यूज़ किया है और उसके नीचे मैंने यहाँ पर एक return स्टेटमेंट का यूज़ किया है। लेकिन अगर आप ध्यान देंगे तो यहाँ पर कोई भी एक्सप्रेशन नहीं है। तो अगर आप कोई ऐसा फंक्शन लिख रहे हैं जिसमें कि आपने जो भी इसकी रिजल्ट थी उसको प्रिंट कर दिया है, तो अब आपके पास कोई एक्सप्रेशन डालने को या फिर कोई एक लिटरल वेरिएबल ऐसा तो आप डाल नहीं सकते, क्योंकि अगर आप इस क्वोट को कॉल करेंगे तो आप चाहते हैं कि ये जो चीज़ आपने प्रिंट स्टेटमेंट के अंदर लिखी है वो प्रिंट हो। लेकिन अगर आप इस return के बाद कोई भी वेरिएबल, लिटरल या एक्सप्रेशन लिखते हैं तो जब भी आप इस क्वोट को कॉल करेंगे तो इस return स्टेटमेंट में जो भी आपने यहाँ पर वैल्यू पास की होगी वो वहाँ पर प्रिंट की जाएगी, return की जाएगी, राइट। तो अगर हम यहाँ पर return के बाद कुछ भी नहीं लिखते तो यहाँ पर जो हमारी चीज़ है ये प्रिंट स्टेटमेंट में वही प्रिंट होने वाली है, राइट। दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। मैंने यहाँ पर एक सम नाम से फंक्शन क्रिएट किया है, दो पैरामीटर्स पास किए हैं और यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ print sum is a plus B.
ये वाला भी प्रोग्राम आप नीचे करके चेक कीजिए कि क्या इसका आंसर आ रहा है। अगर आप चाहते हैं कि मोबाइल में कैसे Python प्रोग्राम को रन किया जाए, इसके ऊपर मैं आपको वीडियो बनाऊं तो आप मुझे नीचे इसके लिए भी कमेंट कर सकते हैं। मैं आपको वो भी बता दूंगा कि मोबाइल के अंदर कैसे यूज़ किया जाता है या फिर Python को आप कैसे कोड कर सकते हैं। हमने यहाँ पर return स्टेटमेंट इस्तेमाल किया तो भी जो प्रिंट स्टेटमेंट के अंदर लिखा था वहीं प्रिंट हुआ, और यहाँ पर नहीं किया तो भी ये जो प्रिंट स्टेटमेंट के अंदर लिखा था वहीं प्रिंट हुआ। तो फिर डिफरेंस क्या रहा इसमें, इसको हम समझते हैं। The void functions do not return a value, but they return a legal empty value of Python, that is none. यानी कि एक जो void function होता है वो एक वैल्यू को रिटर्न नहीं करते, लेकिन वो एक लीगल एम्प्टी वैल्यू को रिटर्न करते हैं जो कि नन होता है। जब भी हम आ, ये जो हमने नन यूज़ किया था, ये जो भी हमने यहाँ पर return स्टेटमेंट का यूज़ किया था और उसके आगे कुछ भी नहीं डाला था, तो वो जो कुछ भी नहीं था वो हमारी एक नन वैल्यू थी, वो हमारी एक लीगल एम्प्टी वैल्यू थी। तो जब भी हम return keyword का इस्तेमाल करते हैं वैसे या फिर नहीं करते, तो जो फंक्शन है हमारा वो Python उसमें एक लीगल एम्प्टी वैल्यू को ऐड करके हमें return करता है। Every void function returns value none to its caller, जो कि दोनों सेम है। I hope कि आपको ये दोनों लाइन क्लियर हो गए होंगे। क्या नहीं हुआ? कोई बात नहीं, इसको हम एक एग्जाम्पल के जरिए देख लेते हैं कि ये जो दोनों लाइंस थी वो क्या कहना चाहती हैं। तो इसके लिए मैं यहाँ पर एक फंक्शन को डिफाइन करूंगा जो कि हमने वहाँ पर पीछे देखा, डिफाइन ग्रीट, और इसको मैं ब्लॉक करूंगा और यहाँ पर मैं एक स्टेटमेंट लिखूंगा प्रिंट हेलो। तो अब आपको पता है कि अगर मैं सिंपल यहाँ पर इस ग्रीट फंक्शन को कॉल करता हूँ तो ये मुझे यहाँ पर हेलो रिटर्न कर रहा है। अब आपको पता है कि यहाँ पर मैं अगर ग्रीट फंक्शन को जब मैंने कॉल किया तो ये मुझे यहाँ पर हेलो ही रिटर्न करने वाला है। लेकिन क्या हो कि अगर मैं इस फंक्शन कॉल को एक वेरिएबल में स्टोर कर दूं, जो कि हमने बहुत सारे प्रोग्राम्स में किए हैं, जैसे कि यहाँ पर मैंने इसको ए नाम के वेरिएबल में स्टोर किया, राइट, और यहाँ पर मैं इस ए की वैल्यू को प्रिंट करूँगा तो यहाँ पर हमें आउटपुट में क्या मिलेगा ये भी देख लेते हैं। यहाँ पर ये मुझे यहाँ पर हेलो तो प्रिंट कर रहा है और ये मुझे यहाँ पर नन भी प्रिंट कर रहा है। तो क्या हुआ यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर ये जो हेलो प्रिंट हुआ वो तो हुआ क्योंकि हमने यहाँ पर इस ग्रीट वैल्यू को कॉल किया और जब हमने इस ग्रीट को इस ए में स्टोर किया और इस ए को हमने प्रिंट किया, ठीक है, तो ये वेरिएबल की जगह पे इस तो इस ग्रीट ने एक नन वैल्यू को रिटर्न किया और वो नन वैल्यू हमारे पास वो यहाँ पर हमने प्रिंट स्टेटमेंट का इस्तेमाल किया, इसलिए वो हमें वहाँ पर नन भी रिटर्न कर रहा था। लेकिन अब हम चाहते हैं कि हमें वहाँ पर वो जो नन वैल्यू थी वो ना मिले, तो उसके लिए हमें क्या करना होगा? तो उसके लिए सिंपल आपको इस ए को हटाना है और यहाँ से भी इस ए को हटाना है और ये जो आपने ग्रीट लिखा है इस ग्रीट को सिंपल आपको यहाँ पर इस प्रिंट फंक्शन के अंदर डालना है, इस ग्रीट को भी हटाना है और यहाँ पर जो आपने ये प्रिंट वर्ड का इस्तेमाल किया है इसकी जगह आपको इस्तेमाल करना है return और एक स्ट्रिंग return कर रहे हैं आप, ठीक है। तो अब मैं इसको सेव करूंगा और फिर इसको रन करूंगा तो ये मुझे यहाँ पर हेलो ही return कर रहा है, जो कि हम जानते हैं क्योंकि हमने यहाँ पर एक हेलो स्ट्रिंग को return किया है तो ये जब भी हम फंक्शन को कॉल करेंगे तो ये इस हेलो नाम की वैल्यू को ही return करेगा। अब ये लीगल एम्प्टी वैल्यू जो थी हमारी नन, ये उसको return नहीं करेगा। तो I hope कि आपको ये जो प्रोग्राम था वो भी क्लियर हो गया होगा और ये टॉपिक भी क्लियर हो गया होगा। काफ़ी ईजी था, ठीक है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अब मिलते हैं अगले वीडियो में जहां पर हम समझेंगे स्कोप ऑफ वेरिएबल्स को कि वो क्या होता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वो भी इस चैप्टर का दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो चलिए अब उसी वीडियो में मिलते हैं।